Hello everyone, Indian kitchen by Rachna Gilotra में आपका स्वागत है। Navratri के व्रत शुरू होने वाले हैं। व्रत में अगर आपका कुछ healthy और मीठा खाने का मन करे तो आप sweetpineapple ज़रूर ट्राई करिएगा। पाइनएप्पल या अनानास में vitamin C बहुत ज़्यादा होता है, जो कि हमारे इम्यून सिस्टम के लिए भी बहुत अच्छा है। और इसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में बीटा कैरोटीन होता है, जो हमारे शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद एंटीऑक्सीडेंट है और अबव ऑल इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए शुरू करते हैं।
sweetpineapple बनाने के लिए हम एक मीडियम साइज़ का पाइनएप्पल लेंगे। पाइनएप्पल के थोड़े मोटे और गोल पीसेस काट लेंगे। और इनको पानी से अच्छी तरह वॉश कर लेंगे। गैस पर पैन रखेंगे। पैन में डेढ़ कप पानी डालेंगे। जब पानी अच्छी तरह बॉयल हो जाए तो इसमें दो तिहाई कप चीनी डालेंगे। अब इसमें पाइनएप्पल के पीस डाल देंगे। और इसे ढक देंगे। जब तक पैन में पानी ज़्यादा है तब तक हम इसे फुल फ्लेम पर पकाएंगे, पर जैसे जैसे पानी सूखने लगेगा इसको हम लो फ्लेम पे पकाते हैं। पाइनएप्पल को गलने में 15 से 20 मिनट लगते हैं। पानी एकदम पतली चाशनी जैसा गाढ़ा हो गया है और पाइनएप्पल भी अच्छी तरह से पक चुका है। फ्लेम ऑफ करके इसे ठंडा होने देंगे। ये ठंडा हो गया है। पाइनएप्पल को हम 4 से 5 दिन तक फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। इसको हम रायते में, fruit cream में और ice cream में यूज़ कर सकते हैं, या फिर ऐसे ही खाने के बाद एज स्वीट डिश भी खा सकते हैं।